हाय फ्रेंड्स, आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ चिकन टिक्के की रेसिपी। अक्सर हम घर में chicken tikka बनाते हैं पर वो रेस्टोरेंट जैसा नहीं बनता है, सॉफ्ट नहीं बनता है, जूसी नहीं बनता है। तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इसके बाद कभी भी आप chicken tikka बनाएंगे ना तो रेस्टोरेंट का chicken tikka खाना भूल जाएंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो चिकन टिक्के के लिए सबसे पहले यहाँ पे हमें चाहिए दही, और दही यहाँ पे हमें हंकड़ वाली चाहिए। आप एक घंटा पहले इस तरीके से किसी भी छन्नी में दही को रख दीजिए, जो भी इसका एक्स्ट्रा पानी होगा वो निकल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने ये एक कप से थोड़ा सा कम दही ली थी और इसमें पानी निकलने के बाद ये आधा कप हंग कर्ड बना है। अब इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट, साथ ही में डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और एक छोटा चम्मच के करीब हम यहाँ पे कसूरी मेथी लेंगे और इसको इस तरीके से क्रश करके डालेंगे। और अब इसमें हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच के करीब तेल। आप तेल की जगह पे बटर को भी मेल्ट करके इसमें डाल सकते हैं, बस आपको ध्यान रखना है यहाँ पे आपको सरसों के तेल का यूज़ नहीं करना है। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, एक बड़ा चम्मच हम इसमें डालेंगे चिकन मसाला। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और डेढ़ बड़ा चम्मच हम इसमें डालेंगे देगी लाल मिर्च। इससे कलर बहुत अच्छा आएगा और ये तीखा बिल्कुल भी नहीं होता। साथ ही में डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। यहाँ पे मैंने आधा छोटी चम्मच के करीब इसमें नमक डाला है। और अब लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा फूड कलर, ये ऑरेंज रेड फूड कलर है, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर आप रेस्टोरेंट स्टाइल बना रहे हैं तो बहुत ही थोड़ा सा इसमें आप फूड कलर डाल सकते हैं। बस अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखें हमें इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। तो ये लीजिए, यहाँ पे ये हमारा मिक्सचर रेडी है। अब इसमें हम डालेंगे चिकन। तो यहाँ पे मैंने ये साढ़े तीन सौ ग्राम बोनलेस चिकन लिया है, ये हम इसमें डाल देंगे। अच्छे से धो के छोटे छोटे पीसीस में कट करना है, बहुत ज़्यादा छोटे पीसीस नहीं करने हैं, मीडियम वाले पीसीस करने हैं। अब यहाँ पे आपको बोनलेस चिकन कौन सा लेना है, बहुत से लोग क्या है ब्रेस्ट वाला जो चिकन होता है उसका टिक्का बनाते हैं तो उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आता, वो थोड़ा सा सूखा सूखा बनता है। अगर आप चाहते हैं बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा आपका chicken tikka घर पे बने, एकदम जूसी बने, सॉफ्ट बने, जो मुंह में जाते ही घुल जाए, तो आपको यहाँ पे थाई वाला चिकन लेना होगा बोनलेस। तो यहाँ पे मैंने ये साढ़े तीन सौ ग्राम थाई वाला चिकन लिया है बोनलेस। इससे बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा, आप देखेंगे आपको यकीन नहीं होगा ये chicken tikka आपने घर पे बनाया है। सारे मसालों के अंदर चिकन को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें हम स्मोकी फ्लेवर लाने के लिए इसमें यहाँ पे हमें थोड़ा सा कोयला चाहिए। कोयला आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा। इसको गैस पे आप अच्छे से गर्म कर लें। उसके बाद किसी भी कटोरी में रख के इसके ऊपर थोड़ा सा तेल या घी को हल्का सा गर्म करके इस पर डाल के ढक देंगे पंद्रह मिनट के लिए। तो ये साइड है ना, इसको भी हम बंद कर देंगे।
पंद्रह मिनट हो चुके हैं इसे रखे हुए। इसका जो कोयला है इसको हटा लेते हैं। फिर से हम इसे ढक देंगे पंद्रह मिनट के लिए। टोटल हमें आधे घंटे के लिए चिकन को मैरिनेट करना है। आप चाहें तो ज़्यादा देर के लिए भी कर सकते हैं। अब चलते हैं टिक्का बनाना शुरू कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे ये स्क्यूअर्स लिया है। आप चाहें तो जो लकड़ी वाले होते हैं वो भी ले सकते हैं या डायरेक्ट आप पैन पे भी इसे बना सकते हैं। लेकिन इस तरीके से मैं इसमें इसको फिट कर दूँगी थोड़ी थोड़ी दूरी पे। और आप देख सकते हैं चिकन के ऊपर जो मसाला है वो अच्छे से कोट हो गया है। बस आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। इसमें आपको जो दही लेनी है वो उसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये अच्छे से मैरिनेट नहीं होगा। और दूसरा, आपको जो चिकन लेना है वो थाई वाला चिकन लेना है, ब्रेस्ट वाला चिकन नहीं लेना है। और फिर आप देखिएगा chicken tikka आपका कितना टेस्टी बनता है। आप रेस्टोरेंट में chicken tikka खाना भूल जाएंगे, इस बात की मैं गारंटी देती हूँ। तो अब इस तरीके से हम एक एक थोड़े थोड़ा दूरी पे इसको सेट कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों स्क्यूअर्स में मैंने इसको सेट कर दिया है। अब चलते हैं इसको सेकने के लिए। यहाँ पे ये मैंने ग्रिल पैन गरम करने के लिए रख दिया है। आप नॉर्मल पैन भी ले सकते हैं। अगर नॉन स्टिक है तो ज़्यादा अच्छा है। वैसे आप नॉर्मल तवे पे या पैन पे भी इसे बना सकते हैं, लेकिन उस पर क्या है थोड़ा सा चिपकने का डर रहता है। अगर आप नॉन स्टिक वाला यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। उसके ऊपर पहले आप हल्का सा तेल लगा लें और फिर इसके ऊपर हम इसे रख देंगे। गैस की फ्लेम को आपको मीडियम ही रखना है, लो बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप इसे लो फ्लेम पे सेकेंगे ना तो ये जो चिकन है अपना पानी छोड़ देगा, इसलिए गैस की फ्लेम को आपको मीडियम ही रखना है। थोड़ा सा तेल इसके ऊपर लगा देंगे और बीच-बीच में इसको इस तरीके से पलटते रहेंगे। आप देखेंगे ये नीचे से हल्का सा सिक गया है, तो इस तरीके से पलटते हुए हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। और बहुत ज़्यादा देर नहीं लगती है इसको सेकने में, बहुत ही जल्दी सिक जाता है, क्योंकि ये हमने थाई वाला चिकन यूज़ किया है। अगर हम ब्रेस्ट वाला लेते हैं ना तो उसे सिकने में, पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो आप चेक कर लीजिए, ये देखिए यहाँ पे अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, अच्छे से ये सिक चुका है। बस हमें थोड़ा सा इसको और डायरेक्ट गैस पे सेकना है। तो इसका ये जो पैन है इसको हम हटा लेंगे। इसे डायरेक्ट हम गैस के ऊपर इस तरीके से सेकेंगे एक से डेढ़ मिनट के लिए। तो ऊपर से क्या है, बिल्कुल आपको ऐसे लगेगा कि आपने इसे तंदूर पे सेका है। फ्लेवर इसमें आ ही गया है क्योंकि हमने कोयले का यूज़ किया था। तो इसी तरीके से आप ये chicken tikka बनाइए, आप जिसको भी बना के खिलाएंगे ना सब आपकी तारीफ़ ही करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से घुमाते हुए हम इसे सेकेंगे और बहुत ही ईजीली ये सिक जाएगा। तो टोटल हमें डेढ़ से दो मिनट लगेंगे इस तरीके से इसको सेकने में। और ये देखिए ये अच्छे से सिक गया है और बहुत ही जूसी और बहुत ही बढ़िया बना है chicken tikka. अब हम इसे किसी भी बाउल में निकाल लेंगे। अब इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा मेल्ट किया हुआ बटर और साथ ही में थोड़ा सा चाट मसाला। इससे क्या है, इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल सकते हैं। बहुत से लोग नींबू का रस भी इसमें डाल सकते हैं, वो भी आप इसके ऊपर डाल के इसे मिक्स कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे सिर्फ बटर और चाट मसाले का यूज़ किया है। मिक्स करेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे इसे दही वाली चटनी के साथ।
दही वाली चटनी की रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, आप देख सकते हैं, क्योंकि इस तरीके के टिक्के के साथ ना दही वाली चटनी का ही यूज़ होता है। और साथ ही में इसके साथ रखेंगे लच्छेदार प्याज। तो ये लीजिए रेस्टोरेंट स्टाइल हमारा ये chicken tikka बनके रेडी है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगा। फर्स्ट टाइम भी बनाएंगे ना, फर्स्ट टाइम भी बहुत ही टेस्टी बनेगा। आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी ही मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।